कपड़े धोने वाली बहू शादी के पहले से ही वीभा को कपड़े धोने खंब बड़ा शौक था कभी नल के नीचे तो कभी तालाद की पास अरे मेरी नीली वाली लूंगी नहीं दिख रही है वीभा की अम्मा कहा रखे लूंगी अरे वो तो वीभा ने बरसो ही धोकर रखी थी आपकी अलमारी में देखो वही होगी वो ना मैंने आज दो दी मुझे लगा कि गंदी होगी होगी अरक्यार से गंदी हो गई थी उसे तो मैंने पैना भी नहीं ये भगवान इस लड़की के कपड़े दोने की आदत से परिशान हो गया हूं मैं जितना तो घर में राशन नहीं आता उससे कहीं ज्यादा डिटरजेंट पाउडर का खर्चा है इसकी शादी करवा दो शादी जाए अपने घर में ही करेगा फिर चाहे घर के कपड़े दोने हो या पुरे गाओं की ठीक बोल रही हो देखता हूं मैं कोई लड़का वो दिन भी आ जाता है जब वीभा को देखने लड़के वाले आ जाते हैं लड़की मुझे अच्छी लगी होने वाली सास कहती है बेटी अगर कुछ पूछना है तो पूछलो वैसे तो हमारी लड़की बहुत ही शर्मिली है जो बोल दो वो मान लेती है इसे क्या पूछना होगा अरे कैसी बात करी हो मा मुझे इन लोगों की घर रहना है सवाल तो कही है ओ हा बेटा पूछलो ना क्या पूछना है आप लोगों की घर कपड़ी कौन दूता है सास का मूँ बन जाता है तेखो अगर तुम ये कहना चाहती हो कि तुम्हे कपड़े दूने नहीं आते तो सुन लो कपड़े मैं ही धोती हूँ लेकिन तुम्हारे आज आने के बाद मैं रुमाल तक नहीं धोंगी अर अच्चो परायना भागे वाग बहु बेचारी घर आई नहीं उसे डराना शुरू कर दिया वो क्या है ना बिट्या अभी तक तो ये कल्लू की मा ही धोती थी लेकिन अब तुम्हारे पापा तो दहज में वाशिंग मेशिन देंगे ही तब ही वीबा की मा बोल पड़ती है सवाल भी पूछा तो क्या ऐसे भाई सहा मेशिन की तो फिर भी कपड़े धोने की कापिसिटी होती है मतलब जो बिट्या दे रहे ना वीबा इसे कपड़े धोने का बहुत शौक है ये आप लोगों की क्या आस पडोज गाउ महले सब की कपड़े धो दे और उप तक ना करे बाहर देखा नहीं आपने कितने कपड़े सुख रहे हैं सब हमारी बिट्या नहीं तो दोए हैं बस्भी करो नमा शर मारी इतनी तारीव सुनके और तो एक डाग निकाल कर दिखाओ तो मान जाओ हाँ अच्छा अच्छा माफ करना बेटा मैंने गलत समझा हमें तो रिष्टा बहुत पसंद है और ऐसे जुड़ जाता है रिष्टा कपड़ी दोने का शौक रखने वाली बिभा का उसकी शादी हो जाती है कौिला फैक्ड़री में काम करने वाले कलो के साथ शादी के बाद अच्यनक बिभा चिलाती हुई सास के पास आती है अरे सासमा कहा है आप ये तो धोखा है दोखा दिया आप लोगोंने मुझे इसे ससूरगे चक्कर के बारे में पता चल गया अरे तो उसमें तुझे क्यों दोखा मिला है अरे नल में पानी नहीं आता कपड़े कैसे कप दो लेंगे अच्छा अच्छा तू पानी नहीं आ रहा उसके बात कर रही है तो आपने क्या सूचा? कुछ नहीं अच्छा तेरी मा ने कहा था कि कपड़े दोने का शॉक है तुझे याद आया मुझे शॉक शॉक बोल कर कपड़े दोने वाले मेरे जुनून को कम ना किसा सुमा कपड़ा दोना मेरा गुरूर है तभी पती भी वहां आ जाता है अभी अभी मैंने इसे सनी दियोल की फिल्म दिखाए है उसे के डायलोग मार रही है मा अच्छा सुन साफ साफ बता रही हूँ पानी सुब़ चार से छे और शान को तस से बार आता है समझी? वीवा टाइमिंग सुनकर हैरान हो जाती है ये क्या भूरतों का महला है? सुब़ चार बजे उटकर कौन कपड़े दोता है? चार बजे टंकी में पानी जाता है फिर सारा दिन धोना ना किसने मना किया? अरे कैसे बात कर रही है? दो सो लिटर की टंकी में कितने कपड़े दोलूंगी मैं? सुब़ ये उट जाओंगी मैं? अब क्या था? वीवा सुब़ चार से लेकर रात के बारा बजे तक कपड़े ही दोती रहती एक रोज सास पड़ों से निकल कर कहीं जा रही होती है कि साथ वाली कहती है? हाँ कल्लू की मा, सर ये बताओ कि दो साड़ी है, दो बिलाउज, और एक पैटिकोट, और एक नाड़े वाला लंबा कच्छा हाँ तो? अरे तो क्या? कितना लोगी दुलाई ये बताओ? दो बन दिख रहे हैं हम क्या? हमारे पती सरकारी नाखरी से अभी अभी रिटाइर हुए है और बेटा सुपरवाइजर है कोईला फैक्टरी में दो बन समिझ रखा है हमें हाई रे कल्लू की अमा माफ कर दो पुत महले में ये ही सब बत्या रहे थी कि तुमने बहु को कपड़ा दुलवाने की काम में लगा दिया है सास को पडोसं की बात सुनकर गुसा आ जाता है वो घर पहुँशती है जहां घर के बाहर ही इतने सारे कपड़े सुख रहे होते हैं जितने की किसी दोबन के घर पर माजी यही यही आजा बात्रूम में चागर दो रहे हैं हम अरे अभी हम धोते हैं तुमको बहा निकलो ये आस पडोस वाले बोल रहे हैं कि हम बहु से कपड़े दुलवा दुलवा कर उसे कपड़ा धोने वाली बना दिये हैं अरे छोड़ो ना माजी किन लोगों की बातों में आती हो आस पास के लोगों का तो काम ही होता है कि वो किसी तरह सास बहु को लड़ा दे बहु सारे घर के कपड़े दूती है ये क्या कम है बोली सास को भी लग जाता है कि वो बहु का ये संकीपन नहीं चुड़वा सकते इससे अच्छा है कि खुदे चूप हो जाए एक रोज सास और बहु मंदिज जाते है जहां सास की सारी वहां खड़ी भीख मांगने वाली से मिलती है माजी क्या बात है आपकी सारी उस मिखारन से कितनी मिल रही है ना हाँ हाँ देखो तो दोनों की सारी मिल रही है क्या बात है कर लो कि अमा तुम खुद को तो अफसर की बीवी बताती हो और ऐसे सिंपल सी प्लेन सारी पहन कर गूमती हो सिंपल और प्लेन नहीं है ये सारी तो क्या सोने के धागे से फूल बने हैं? कुछी भी सास मा, कुछी भी हाँ बने थे इस साडी में सोने के धागे से फूल मेरे पती लेकर आए थे मदरा से specially मेरे लिए दस सजार की ताहे भाई सहाब इस भिखारन के लिए भी सेम टू सेम साडी लेकर आए होंगे दस सजार की सास उस वक्त कुछ नहीं कहती लेकिन बहु के साथ घर आती है और अलमारी से अलबम निकाल कर लाती है यह साडी देख रही है यह वही साडी है जिसे मैंने अभी पहना था इस साडी में यह जो चमकदार फूल दिख रहे हैं न यह सोने के धागों से काड़े गए है लेकिन तू लोकल वाशिंग मशीन ब्रश से गिस गिस कर सारे फूलों को निकाल कर साडी प्लेन कर दी मुझे माफ कर दीजी सासुमा और तो और जब मैंने तुझे तेरी गलती के लिए कुछ नहीं कहा लेकिन तू ने तो सब के सामने मेरा मजाख ही बना दिया क्यों? बहु को समझ में आ जाता है कि अब से उसका कपड़ी धोना बंद बहु को समझ में आ जाता है कि अब सामने में आ जाता है कि अब सामने में आ जाता है